Let's solve this question. In a 15 meter race, Anil beats Bakul by 150 meter and in the same race Bakul beats Charles by 75 meter. तो we have to find out by what distance does Anil beat Charles. 1500 metre की रेस है जिसमें Anil ने Bakul को 150 मीटर से हराया। देखिए Anil, Bakul और Charles तीन लोग हैं रेस में पार्टिसिपेट किए हैं। 1500 मीटर का रेस है, तो 1500 मीटर जब Anil ने रेस को पूरा किया तो उस समय उसी पॉइंट पे Bakul ने कितना किया होगा, 1350 मीटर, क्योंकि ये डेढ़ 150 मीटर से हार चुका है। So he would have completed only 150 metre less than 1500 metre. तो Bakul के द्वारा कितना दूरी तय किया होगा, 1350 मीटर। दूसरे पॉइंट में, दूसरे लाइन में ये कहता है कि Bakul जो है Charles को हराता है 75 मीटर से, मतलब Bakul ने जब 1500 मीटर दूरी तय किया होगा तो Charles ने कितना तय किया होगा, 1425 मीटर, 75 मीटर कम किया होगा इससे, है ना। अब हम इन तीनों का रेशियो फाइंड आउट करेंगे तो क्या होगा, हमें, हमें यहाँ पे मिलेगा, अम, 15 10 से और 15 9 से, 10 रेशियो 9, और इसमें मिलेगा, अम, 20 टाइम्स में, ये 19 टाइम्स में कट जाएगा, ठीक है। तो आपको रेशियो क्या मिला, ये मिला 200 रेशियो 180 रेशियो और 19 into nine is 171। Means इन तीनों का रेशियो इतना है डिस्टेंस, अ, कवर करने का एक ही टाइम पे। मतलब कि Anil जो है एक पर्टिकुलर टाइम पे 200 मीटर के डिस्टेंस को कवर करता है, वही Bakul उसी पर्टिकुलर टाइम पे 180 मीटर करता है और सी मतलब Charles उसी टाइम पे 171 मीटर करता है। तो हमें फाइंड आउट करना है कि Anil Charles को कितने मीटर से हराएगा, है ना। तो कितने मीटर से हराएगा, देखिए जब Anil 200 मीटर की दूरी तय करता है तो Charles के द्वारा डिस्टेंस कितना कवर किया गया है, 171 मीटर Charles के द्वारा, ठीक है। तो जब Anil 1 मीटर की दूरी तय करेगा तो 171 बाई 200, तो 1500 में जब 1500 मीटर की दूरी जब Anil को तय करना होगा तो 171 बाई 200 इंटू 1500, ठीक है। तो यहाँ से हमें क्या मिलेगा, हमें ये मिला कि 1500 मीटर जब Anil ने कवर किया डिस्टेंस को तो Charles ने इतना मीटर तय किया, है ना। तो इसे मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, 1282.5। तो यहाँ से कंफर्म हो चुका है कि Anil ने जब 1500 मीटर डिस्टेंस कवर किया उस समय Charles ने 1282.5 किया, तो कितने मीटर से हराया? तो इसके लिए हमें क्या करना होगा, दोनों को सब्ट्रैक्ट। तो 1500 माइनस 1282.5, so this will be 217.5 right answer.